सप्लाई में कमी की चिंता और बढ़ रही कपास की खपत के साथ विदेशों से निर्यात मांग निकलने से विदेशी बाजारों में कॉटन कैंडी की कीमतें साठ हजार छह सौ पर पहुँच गई हैं। दरअसल कपास में तेजी विदेशी बाजारों में घट रहे स्टॉक और उत्पादन में कमी के कारण देखने को मिल रही है। साथ ही उत्पादन में कमी के कारण 2023-24 के लिए विश्व स्तर पर कपास का घटता स्टॉक तेजी को सपोर्ट दे रहा है। वहीं इन दिनों भारत कपास निर्यात बाजार में एक महत्वपूर्ण खिलाड़ी के रूप में उभरकर सामने आया है। बाजार जानकारों का मानना है कि फरवरी में निर्यात में तेजी की और उम्मीद है, जो दो सालों के उच्चतम स्तर पर पहुँच सकती है। दरअसल विश्व बाजारों में आ रही कीमतों में तेजी ने भारतीय कपास को अत्यधिक प्रतिस्पर्धी बना दिया है, जिससे चीन, बांग्लादेश और वियतनाम के खरीदार भारत की ओर आकर्षित हो रहे हैं। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अनुसार निर्यात में यह उछाल पहले के अनुमानों को भी पार कर सकता है। साथ ही भारतीय कपास उत्पादन में पिछले साल की तुलना में सात दशमलव सात फीसद की कमी आने का अनुमान है। ऐसे में उद्योग जगत मानकर बैठा है कि कपास की कीमतों में तेजी बरकरार रह सकती है। साथ ही उम्मीद की जा रही है कि इस बार कपास की कीमतें 8000 के स्तरों को पार कर सकती हैं। Bureau report, market times TV.